हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं Mannu Rathee, आप मुझे देख रहे हैं Mannu Rathee यूट्यूब चैनल पे। आप भाई पीछे देख रहे हैं एक नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन किस चीज का है, यानी डी पी एस सी, यानी कि आपका diploma in pre school education N T T के फॉर्म आ गए हैं। एन टी टी यानी कि नर्सरी टीचर ट्रेनिंग, और भाई N C T E national council of teacher education यानी कि मान्यता प्राप्त, जिसके बाद बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप सिक्योर हैं कि भाई आप किसी फर्जीवाड़े में नहीं फंसे हैं। यहाँ से अगर आप कर लेते हैं एन टी टी का कोर्स, तो उसके फॉर्म आ गए हैं। फॉर्म कहाँ आए हैं? फॉर्म आए हैं भाई यूपी में। बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स थे, वो परेशान रहते थे कि मैम यूपी में कब आएंगे एन टी टी के फॉर्म। एक बात अभी यहाँ पर खास तौर पर नोट कर लीजिए कि भाई अगर आप लगना चाहते हैं नर्सरी टीचर, ठीक है, डी ट्रिपल एस बी में भी N C T E recognise वाला जो है भाई वही जो है दो साल का डिप्लोमा चलता है, और के वी एस में भी आने वाले टाइम पे बाल वाटिका नाम से यानी फाउंडेशनल स्टेज पर जो स्टार्टिंग के पांच साल होते हैं उस पर जो है नर्सरी टीचर की भर्ती आने वाली है। तो भाई आपके लिए ये कोर्स एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो कि आप कर सकते हैं। और साथ के साथ एक और बात याद रखिए कि चंडीगढ़ एन टी टी में अभी जो है रिक्रूटमेंट हुई थी, सौ पोस्ट थी, तो उसमें जो है भाई आपको बच्चे ही नहीं मिले जिन्होंने N C T E recognise जो है भाई वो डिप्लोमा कर रखा हो एन टी टी का। हर कोई बोलता है कि भाई मैंने तो यहाँ एन सी टी दिल्ली वाला कर रखा है, एक लेबर वाला कर रखा है, ठीक है, वो कोई नहीं चलता है। चलता है तो एन सी टी ई रिकॉग्नाइज आपका एन टी टी का डिप्लोमा जो कि दो साल का होता है। अब ये आप कैसे कर सकते हैं, क्या है सारी क्वालिफिकेशन, वो आपके साथ मैं साझा करूंगी। देखिए D P S C N T T training दो हज़ार चौबीस ओनली महिलाएं और यूपी की, ठीक है। आप देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन पे खास तौर पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश की महिला कैंडिडेट से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं, तो यूपी की महिलाएं भर पाएंगी, ठीक है। आपका स्टार्ट हो चुके हैं फॉर्म भरने और भरे जाएंगे भाई छब्बीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक, ठीक। इसके बाद वेबसाइट है E N T data dot C O dot in. इसके बाद शैक्षिक योग्यता है ग्रेजुएशन में पचास परसेंट, ठीक है। S C S T O B C P H और ई एस एम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के जो आश्रित हैं उनको पांच परसेंट की भाई छूट है। इसके बाद आयु सीमा है भाई अट्ठारह से पैंतीस वर्ष। इसके बाद S C S T O B C इनको जो है भाई क्या है चालीस वर्ष पांच साल की छूट दे रखी है, ठीक। प्राइवेट संस्थान है ये बीस प्राइवेट है मतलब फीस ज्यादा है, मगर पूरी तरीके से N C T E recognise है। एक हमारी स्टूडेंट है, ठीक है, मेरी उससे बात भी हुई थी इस वीडियो को बनाने से पहले, तो भाई वो दिल्ली में डी ट्रिपल एस बी के थ्रू नर्सरी टीचर में वो कार्यरत है, जॉब कर रही है। उसने यहीं पे जो है यूपी से ये एन टी टी का कोर्स किया था, इन्हीं में से एक संस्थान में से। तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर होकर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी फर्जीवाड़े का शिकार नहीं होंगे। आपको पता है हमेशा पुख्ता खबर, सीधी सपाट और सही खबर के लिए Mannu Rathee यूट्यूब चैनल जाना जाता है, तो बेटा इसलिए ये यहाँ ये बिल्कुल सेफ है, आप यहाँ से कर सकते हैं।
सीट्स कितनी है? चौदह सौ। अब भाई ये है कौन से कौन से, ठीक है भाई ये है, ठीक है, आपके एरिया में जो उनसा हो आप देख सकते हैं, ठीक है। और साथ के साथ उनकी सीट भी बता देती हूँ, नाम इसलिए दे, दे पढ़ के बता रही हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे आपको। महर्षि मूलचंद यादव शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान जौनपुर पचास seat, Mohini B Manwadi girls degree college Kanpur Nagar पचास seat, Dayavanti Punch training institute Bhadohi पचास seat, Bhagwanti education centre degree college Kanpur Nagar पचास seat, Bhure Singh college of education Auraiya पचास seat, S D institute of teacher education Meerut सौ seat, Maharshi Dayanand education institute plot number एक सौ छब्बीस तहसील मवाना जिला मेरठ, भाई ये सौ सीट। दयानंद विद्यापीठ एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो कि मेरठ में है उसमें भी सौ सीट है, मेरठ वाले भाई कहीं हैं यहाँ पे। Savita Devi institute of technology ये भी मेरठ में है और सौ सीटें हैं। Shri Guru Hargobind Sahib Ji memorial college of education इसके अंदर है भाई पचास seat. Zakir Hussain college of higher education Meerut इसके अंदर है भाई सौ seat. Delhi college of higher education Meerut इसके अंदर है पचास seat. Meerut institute of higher education Meerut में ही भाई ये सौ seat. Dayavanti college of education Meerut सौ seat. N C R college of higher education Meerut पचास सीट। सत्या शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान आगरा पचास seat. Panchsheel teacher training institute यहाँ पर है मिर्जापुर में, ये सौ सीटें हैं। R H M college of higher education Moradabad पचास seat. S S A S K institute of education भाई जीपी जेपी नगर यहाँ पर है पचास सीट और आपका बी एम विद्यापीठ आगरा यहाँ पर है आपकी पचास सीट। तो ये मैंने आपको कॉलेज बता दिए, ठीक है। तो महिला अभ्यर्थी ही जो है वो भर सकती है। सिलेक्शन कैसे होगा? कंबाइंड मेरिट लगेगी भाई, जिसमें आपके हाई स्कूल टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के मार्क्स जोड़कर एक मेरिट लगेगी, जिसके बाद भाई आपको बता दिया जाएगा कि आपका ये संस्थान में आपका सिलेक्शन हुआ है। आपको डी वी के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वहां जाना होगा, अपने सारे प्रमाण पत्र वहां के प्रिंसिपल से जांच करवाने होंगे, मूल प्रति फोटोकॉपी फोटो लेकर जानी है, ठीक है। एक साल की फीस भाई, तो एक साल की फीस जो है वो आपकी है इकतालीस हजार रुपये। दो साल का कोर्स है लगभग, और भाई जो फाइल वाइल के खर्चे के साथ एक लाख तक की पड़ जाती है, ठीक है। आवेदन शुल्क क्या है भाई? एस सी एस टी दो सौ रुपये, ये फॉर्म भरने की फीस है जो ऑनलाइन तरीके से आपको भरना है। अदर्स की चार सौ रुपये, दिव्यांगजन से कोई फीस नहीं है। Internet banking, A T M card, debit card, Union Bank of India के उसमें आपको बनाना है, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट ले लीजिए। प्रवेश के टाइम भाई आपको एक दस रुपए की नोटरी से प्रमाण पत्र बनाना होगा कि आप यू पी के स्थायी निवासी है, वो आपका चलेगा। इसलिए यू पी की फीमेल कैंडिडेट्स जो है भाई इस फॉर्म को भर सकती हैं, एन टी टी कोर्स करना चाहती है।
साथ के साथ भाई एक और नोटिफिकेशन आ रखा है, वो है सीटी का, यानी कि नर्सरी प्रशिक्षण दो हज़ार चौबीस। ये टीचर सर्टिफिकेट है शिशु शिक्षा को लेकर, यानी दो वर्ष का प्री सर्विस कोर्स है प्राइमरी लेवल का। अब देखिए, आपको मैं साफ तौर पर बता देती हूँ कि इससे पहले जो D P S C N T T का कोर्स था उसमें मेरी एक जो है स्टूडेंट वो लगी हुई है, उसने यहाँ से ही किया था, तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बात है। इसको लेकर are and are बिल्कुल भी क्लियर नहीं है। एक तरफ तो भैया नर्सरी टीचर की बात करते हैं और सर्टिफिकेट कोर्स की बात करते हैं दो साल का। कहीं पर भी अगर आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात करें तो वहाँ आपका दो साल का डिप्लोमा चलता है, ठीक है, और आपका नर्सरी टीचर की एन टी टी की वैकेंसी आती है तो वहां पर भी डिप्लोमा चलता है। अब ये दो साल का सर्टिफिकेट कोर्स है, तो इसको लेकर भाई जो है दो ही संस्थान कराते हैं, दो मान्य कॉलेज, एक प्रयागराज में है और एक आगरा में है, तो आप पता कर सकते हैं। इसको लेकर चीजें बहुत मेरी तरफ से क्लियर नहीं है, ठीक है। फिर भी जो बातें हैं मैं आपको बता देती हूँ कि आवेदन शुरू हो चुके हैं, छब्बीस बारह दो हज़ार चौबीस तक आप भर सकते हैं। वेबसाइट है E N T data dot C O dot in. इसके बाद देख सकते हैं आपकी शैक्षिक योग्यता वही है, ग्रेजुएशन में पचास percent, S C S T O B C P H E S M को पाँच परसेंट की छूट, age eighteen to thirty five, S C S T O B C को पाँच वर्ष की छूट, चालीस साल। आवेदन शुल्क एस सी एस टी का दो सौ, अदर्स का चार सौ, दिव्यांगजन की कोई फीस नहीं। आपको internet banking, A T M card, debit card या से यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को फीस डिपॉजिट करनी है। प्रशिक्षण संस्थान का नाम जो ये आपका करवाएंगे ये वाला सीटी कोर्स, वो है आपका राजकीय शिशु प्रशिक्षण महिला महाविद्यालय प्रयागराज, इसके अंदर चौंतीस सीट्स हैं। राजकीय शिशु प्रशिक्षण महिला महाविद्यालय सत्ताईस आगरा, इसके अंदर सत्ताईस सीट है, ठीक है। और भाई आपका क्या रहेगा, आपका सिलेक्शन कंबाइंड मेरिट रहेगी आपका टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन की। आफ्टर सिलेक्शन आपका डी वी इन दोनों जो महाविद्यालय में जहां आपका चयन हुआ है वहीं पर होगा, ठीक। आप चाहें तो इन जो है यहाँ पर जा सकते हैं इन दोनों महाविद्यालय में और पता कर सकते हैं, ठीक है, इस कोर्स को करने को लेकर जो भी आपको दुविधा है, ठीक, क्योंकि स्पष्ट तौर पर चीज़ें हैं नहीं। मैं इसको नोटिफिकेशन भी आपको दिखा देती हूँ, ठीक। आ, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सीटी वाले का नोटिफिकेशन है और सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। एन टी टी वाला ज़रूर कर लेना कोर्स, बहुत अच्छा है, क्योंकि आने वाले समय पे एन टी टी की बड़ी भर्ती आएगी, के वी एस में भी कहा है उन्होंने, ठीक है। और आपको पता है कि जितने भी स्कूल हैं उनमें नर्सरी टीचर जो है वो परमानेंट बिल्कुल लगेंगे, क्योंकि हमारा जो स्ट्रक्चर है राष्ट्रीय शिक्षा नीति का वो है आपका five plus three plus three plus four. जो ये स्टार्टिंग के पाँच साल हैं, ठीक है, इसमें जो ये तीन साल है ना, ये आपके पूर्व प्राथमिक के हैं, तो यहाँ पे पूर्व प्राथमिक शिक्षक तो चाहिए, तो इसलिए वो एन टी टी वाला कोर्स आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं बता दूं भाई, फिर ये भी जो है ये फीमेल के लिए है, ये सीटी कोर्स भी, ठीक है। दोनों ही ये जो आज मैंने कोर्स बताया आपको, ये दोनों ही यूपी की महिला कैंडिडेट्स आवेदन कर सकती हैं, तो बिल्कुल आप कैंडिडेट की जो है एलिजिबल है तो वो कर सकती हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना। Thank you very much. आज के लिए इतना ही। मन्नू राठी यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। विश्वसनीय खबर के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि विश्वास से, सटीकता से, पुष्टि करके ही चीज़ों को आपके सामने प्रस्तुत। Thank you. जय हिंद, जय भारत।